मुख्यमंत्री नीतीश कुमार को प्रणाम सर कहकर एक आदमी उनको कहता है कि आपके जेई साहब तीस हजार रुपया रिश्वत के तौर पर हमसे मांगते हैं, हम आनाकानी करते हैं, रिश्वत नहीं देते तो हमारे ऊपर वो एफआईआर कराते हैं। इसके बाद क्या होता है तो हमारे भाई के ऊपर एफआईआर होता है और उसके बाद उसके ऊपर कार्रवाई होती है। वो आदमी नीतीश कुमार से कहता है कि जेई साहब ने गलत तरीके से इकसठ हजार नौ सौ सत्तर रुपया का फाइन लगा दिया, हम गरीब आदमी हैं, हम इकसठ हजार नौ सौ सत्तर रुपया का फाइन भर चुके हैं, लेकिन अब आपकी पुलिस हमको चैन से रहने नहीं दे रही है, आपकी पुलिस हमको तबाह कर चुकी है। नीतीश कुमार जनता दरबार में सामने बैठे होते हैं, सब कुछ सुनते हैं और वो आदमी लगातार नीतीश कुमार के मुंह पर यह सब कुछ बोलता जाता है। और इसके बाद नीतीश कुमार क्या करते हैं इसके बारे में आगे चर्चा करेंगे, बातचीत करेंगे। लेकिन एक आदमी जाकर नीतीश कुमार को, राज्य के मुख्यमंत्री को, उनके पुलिस विभाग की, उनके अधिकारियों के सारे करतूतों को उनके सामने रख देता है। बाकी नमस्कार, मेरा नाम है मोहित कुमार सिंह और आप जनता जंक्शन देख रहे हैं।
जी, मेरा नाम सोनू है और मैं रैपिडो का कैप्टन हूँ और पटना में रैपिडो के लिए काम कर रहा हूँ। मैं दिन का रैपिडो में काम करके 1100 से 1200 का अर्निंग करता हूँ। महीने का कम से कम तीस हज़ार प्लस ही रहता है। और रैपिडो का सब्सक्रिप्शन जब से आया है तो इससे हमें और फ़ायदा मिला है कि हम जो 18 परसेंट कमीशन रैपिडो को देते थे वो नहीं देना पड़ता है। बस एक ही बार में हमें सब्सक्रिप्शन परचेज करना पड़ता है और काफ़ी फ़ायदा मिल रहा है, बहुत अच्छा चल रहा है रैपिडो। और अगर आप भी रैपिडो में काम करना चाहते हैं तो रैपिडो कैप्टन डाउनलोड करें प्ले स्टोर पे और रैपिडो का सब्सक्रिप्शन ले।
मुख्यमंत्री नीतीश कुमार का जनता दरबार चल रहा होता है, ये आदमी जनता दरबार में जाता है, अधिकारी वहां पर उसको पकड़कर बिठाते हैं, सामने माइक आता है तो वो प्रणाम करता है, नीतीश कुमार भी उसको हाँ बोलते हैं। इसके बाद वो कहता है कि सर तेईस हजार रुपया हम नहीं दे पाए, हमको तीस हजार रुपया रिश्वत मांगा गया और तेईस या तीस हजार रुपया वो रिश्वत की बात करता है और कहता है कि हम रिश्वत नहीं देते हैं तो जेई साहब ने हमारे भाई के ऊपर एफआईआर करवा दिया, हमारे पूरे परिवार को उन्होंने परेशान करवाना शुरू कर दिया। और तब वो कहता है कि हम गरीब आदमी हैं, हमारे ऊपर इकसठ हजार नौ सौ सत्तर रुपया का फाइन लगा दिया गया। वो आदमी कहता है कि हम गरीब हैं लेकिन हमने उनका फाइन दे दिया, हमने फाइन भर दिया, लेकिन फाइन भरने के बाद जो एफआईआर वो करवाते हैं, उसके जरिए पुलिस आकर हमको परेशान करती है, पूरे परिवार को पुलिस तबाह कर चुकी है। नीतीश कुमार अपने हाथ में कागज लेकर सब कुछ देखते हैं और इसके बाद नीतीश कुमार इशारा करते हैं और अधिकारी के पास भेजते हैं और नीतीश कुमार कहते हैं कि इनका काम करिए। नीतीश कुमार वहां पर भेजकर कहते हैं कि हम सब सुन लिए हैं, आप वहां पर जाइए, बताइए, आपका सारा का सारा काम होगा, कार्रवाई होगी। लेकिन वो अकेला आदमी जो बात वहां पर जाकर पुलिस के बारे में करता है कि गलत तरीके से अधिकारी एफआईआर कराता है, उसके बाद पुलिस अब परेशान करती है। यह बिहार के तमाम लोगों की कहानी है, सिर्फ एक आदमी के साथ ऐसा नहीं होता, बल्कि नीतीश कुमार के मुंह पर जो आदमी उनका पोल खुलता खोलता है, उनके अधिकारियों की, उनके सरकार की, उनके प्रशासन की, वो आदमी पूरे बिहार की कहानी को उनके सामने एक प्रकार से बयां कर देता है कि कैसे जो सरकारी अधिकारी हैं वो आम आदमी को रिश्वत के लिए या तमाम अलग-अलग कारणों से परेशान करते हैं। वह आदमी बताता है कि हम रिश्वत नहीं दे पाए तो हमको इकसठ हजार का फाइन लगा दिया गया। अब इकसठ हजार का फाइन लगा तो जो फाइन लगा वो आधिकारिक तौर पर हो गया, मतलब कि सरकारी पैसा हो गया। अब फाइन में से जेई साहब को एक पैसा नहीं मिल पाएगा और जेई साहब या कोई भी अधिकारी चाहता है कि फाइन न लगाकर जो तमाम अलग-अलग मामले हैं उस मामले में रिश्वत लिया जाए, क्योंकि रिश्वत की कमाई सीधे उसके जेब में जाती है। और आज राज्य के मुख्यमंत्री के सामने आकर एक आदमी यह पूरी कहानी उनको सुनाता है। आपकी प्रतिक्रिया इस पर क्या है, कमेंट बॉक्स में लिखकर बताइएगा। आगे जो भी और जानकारी, जो भी और अपडेट आएगा, सब कुछ आप तक पहुंचाएंगे। तमाम खबरों के लिए हमारे साथ बने रहिएगा। वीडियो वहीं पर समाप्त करते हैं। कैमरे के विशाल खड़े हैं और मैं मोहित कुमार सिंह। बहुत बहुत धन्यवाद।